कुछ किए बिना यूँ ही जय जयकार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। नमस्कार साथियों, मैं राजकुमार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार PVRstudy में। साथियों, जैसा कि आपको पता है, क्लास का टाइम स्क्रीन पर दिख रहा है, इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए। ये चार क्लासें इस समय फ्री चल रही हैं। कक्षा दस की एनसीईआरटी मैथमेटिक्स आप लोग पढ़ रहे हैं, जिसमें मैंने बहुत कुछ पढ़ा दिया है और बस थोड़ा ही चीज़ें बची हैं, वो चीज़ें मैं पूरा कर दूँगा। बस आप फटाफट क्लास को शेयर कर दो, पचास प्लस लाइव कर दो जल्दी से। ये इन्फॉर्मेशन देख लीजिए, आपके लिए नई अपडेट है। क्वेश्चन नंबर सातवां पे आगे बढ़ते हैं, देर ना करते हुए। आठवां क्वेश्चन करवाऊँगा सातवां के बाद में। क्वेश्चन क्या कहता है, हिंदी इंग्लिश दोनों में बताऊँगा मैं, ध्यान से पहले हिंदी में पढ़ लीजिए फिर इंग्लिश में। कह रहा है एक ठोस में ऊंचाई 120 सेंटीमीटर और त्रिज्या 60 सेंटीमीटर वाला एक शंकु सम्मिलित है, जो 60 सेंटीमीटर वाले एक अर्धगोले पर अध्यारोपित है। इस ठोस को पानी से भरे हुए एक लंबवृत्तीय बेलन में इस प्रकार सीधा डाल दिया जाता है कि ये बेलन की तली को स्पर्श करे। यदि बेलन की त्रिज्या 60 सेंटीमीटर है और ऊंचाई 80 सेंटीमीटर है तो बेलन में शेष पानी ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन ऐसे समझ में नहीं आने वाला है, मैं इसका फिगर आपके सामने बनाऊँगा तब आप इसको समझ पाओगे। तो फिगर मैं बनाने चल रहा हूं, देखना मगर प्यार से। देखो बच्चा क्या कह रहा है कि एक ठोस में, एक ठोस में ऊंचाई 120 सेंटीमीटर और त्रिज्या 60 सेंटीमीटर वाला एक शंकु सम्मिलित है। मतलब एक ठोस बना है, सॉलिड बना है, जिसमें एक शंकु और एक अर्धगोला मिला के उसमें डाला गया है। समझो कैसे है, देखो सबसे पहले तो बच्चा ये है बाबू की एक ठोस है, एक ठोस कुछ ऐसे बना है, ऐसे बना है, नीचे उसमें एक हेमिस्फेयर है यानी अर्धगोला ऐसे कटोरा जैसे, और इसके ऊपर क्या है बचवा, इसके ऊपर एक शंकु रखा है। क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़ लो। कह रहा है एक ठोस में ऊंचाई 120 सेंटीमीटर और त्रिज्या 60 सेंटीमीटर वाला एक शंकु सम्मिलित है, यानी इसकी ऊंचाई जो है वो 120 सेंटीमीटर है, त्रिज्या 60 सेंटीमीटर है ये, और ये 120 सेंटीमीटर है, ठीक है। आगे देखो, सम्मिलित है जो 60 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक अर्धगोले पर अध्यारोपित है, यानी इस गोले की भी त्रिज्या 60 ही है, ठीक है, इस हेमिस्फेयर की भी रेडियस 60 है और इस शंकु यानी कॉन की भी 60 ही है। आगे क्या कहता है, इस ठोस को पानी से भरे हुए एक लंब वृत्तीय बेलन में इस प्रकार से डाल दिया जाता है कि बेलन की तली को स्पर्श करे, मतलब जैसे ऐसे समझ लो इस बर्तन को उठा करके एक बेलन के अंदर डाल दें, जैसे कोई बाल्टी है, मान लो मैंने एक मग्गा लिया है, समझो, भले ये गंदा इसमें पेंट लगा है, इसमें पेंट लगा, पेंटिंग हो रहा था, और कुछ मत समझना। तो ये क्या है, मान लो वो बेलन है और ये वो आकार, ये चीज है, ये ये औजार दिख रहा है ना तुम्हें जो बनाया हूं, मान लो इसको कि ये शंकु के साथ लगा हुआ अर्धगोला है, मैं उठा के इसको इसमें डाल देता हूं। अगर इसमें पूरा पानी भरा है तो इसको डालूंगा तो पानी बहरे बहेगा ना, बहेगा ना। तो कह रहा है वो जो पानी बाहर को बह जाता है ना, वो ठीक है, जाने दो, लेकिन कितना पानी बच रहा है वो बताओ, समझे कि नहीं? ये वो बेलन है, लंबवृत्तीय बेलन है, जिसके अंदर अर्धगोले पर अध्यारोपित एक शंकु के द्वारा बना हुआ एक ठोस उठा करके उस बेलन के अंदर ऐसे डाल दिया जाता है और इस प्रकार डाला जाता है कि इसकी जो ये बॉटम है ना, इस मग्गे की मतलब तली तक चला जाए, मतलब पूरा इसमें छोड़ दो, इसमें डाल के ऐसे, ये बस ऐसे छोड़ दो, चला गया, डूब गया। तो कह रहा है कि जो पानी बाहर निकला, इसमें मैं उतना पानी नहीं भरा, यहाँ बह जाएगा पानी तो मुझे पोंछना पड़ेगा, नहीं तो दिखा था। तो इसको अगर इसमें डालोगे पानी पूरा फुल रहेगा, ऐसे देखो तो पानी बहेगा ना भाई, पानी बाहर बह जाएगा अगर फुल रहेगा तो। तो जो पानी बच रहा है इसमें कुछ तो बचेगा ना, सब तो नहीं बह जाएगा, उसका आपको आयतन निकालना है। आइए मैं बताता हूँ, चलिए इसको दिखा देता हूँ कैसे इसमें डालेंगे तो कैसे बनेगा ये। आ, फिगर देख लो चाचा, फिगर देख लो भैया। दूसरी जगह बनाऊं क्या इसको? हम्म नहीं, चलो मैं इसको ऐसे बना देता हूँ। ये बेलना है बड़का वाला, समझो बस, सिर्फ समझना है, math is concept है बस इसमें। ये इसके अंदर क्या है, इसको इसमें डाल देंगे तो आके इसके तली को स्पर्श करेगा, मतलब यहाँ आकर के ये चाचा और थोड़ा और थोड़ा और थोड़ा और, ये ऐसे आकर के यहाँ पे एंजॉय करेंगे नीचे, हाँ समझे ना। इसके अंदर डाल देंगे तो क्या होगा, आके यहाँ बैठ जाएगा, तो इसमें जो पानी होगा बल से बाहर बह जाएगा, समझ गए। तो जो पानी बचेगा उसका आपको वॉल्यूम फाइंड करनी है। आइए, आपका इंतजार था। क्या कह रहा है, इसकी हाइट दिया 180, इसका रेडियस कितना दिया है चाचा? इसका भी रेडियस 60 ही दिया है, ये 60 सेंटीमीटर दिया है रेडियस, ओके ठीक है, डन। कैसे निकलेगा, पहले इस पूरे बेलन का आयतन निकाल लोगे और फिर इस ठोस का आयतन निकाल के उसमें से घटा दोगे। भाई सिंपल है, लेकिन थोड़ा सा तो गड़बड़ है। वो क्या है कि इसमें अर्धगोला और शंकु दोनों का आयतन निकाल के जोड़ोगे, जो आएगा उसको टोटल से घटाओगे। तो लिखोगे कैसे, क्वेश्चन स्क्रीन से हटाओगे पहले तब दिखेगा। तो चलो भैया क्वेश्चन हटा दो स्क्रीन से और फिर मैं तुम्हें दिखा देता हूं।
पहले लिख लीजिए दिया है, जो जो गिवन है पहले उसको लिख लीजिए, तब फिर कुछ करते हैं, ठीक है। लिखिए, इधर साइड में लिख लीजिए दिया है गिवन, इंग्लिश वाले लिखें गिवन। देखो बाबू सबसे पहले इसमें चलते हैं, आप स्क्रीन पर देखो अर्धगोले का आयतन दिया है क्या? नहीं, साठ सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक अर्धगोले पर अध्यारोपित है, यानी इसमें अर्धगोले का रेडियस दिया है, अर्धगोले का रेडियस दिया है। तो आप चाहे तो लिख लो ऐसे, अर्धगोले की त्रिज्या ये दिया है साठ सेंटीमीटर, और इसमें शंकु की त्रिज्या भी दिया है, ये भी साठ सेंटीमीटर है, और बेलन में भी वही दिया है, सबका साठ ही दिया है। बेलन की त्रिज्या मैं लिख लिया आपको जिससे कंफ्यूजन ना हो, सबका साठ साठ सेंटीमीटर दिया है। शंकु की ऊंचाई लिख लो, शंकु की ऊंचाई इसको स्मॉल एच मान लो, ये 120 सेंटीमीटर दिया भैया, कितना दिया बाबू? 120 सेंटीमीटर। और आपका जो दूसरा का वाला है, कौन सा दूसरा का वाला एक है, वो क्या है? बेलन। बेलन का ऊंचाई कैपिटल एच मान लो, दोनों में अंतर रहे, लिख लो बेलन की ऊंचाई कैपिटल एच बराबर 180 सेंटीमीटर ये दिया है। और कुछ दिया है का? आ, मुझे तो नहीं लगता और कुछ दिया है, और कुछ दिया होगा तो आगे खोजते रहेंगे, ठीक है। अब ऊपर लिखो, बेलन में बचे शेष पानी का आयतन बराबर, लिखने वाली चीजें ऊपर मैं लिख दे रहा हूं, इसे फट से उतार लीजिए, टाइम ना लगे, आपका टाइम बचना चाहिए, जल्दी करें, लिखिए फट से, ऊपर लिख गया है पूरा, ठीक है। अब देखो बाबू समझो, बेलन का आयतन यानी वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर, ये आपको पता है क्या होता है, सबको पता है, पाई आर स्क्वायर एच। एच यहाँ पर कैपिटल रखेंगे क्योंकि हमें अंतर बना के रखना है। अर्धगोले के ऊपर शंकु से बने ठोस का आयतन, इसका आयतन निकालने के लिए क्या होगा, हमें हेमिस्फेयर का वॉल्यूम और इस शंकु का वॉल्यूम दोनों जोड़ना होगा, तभी तो पूरी आकृति का आएगा ना बाबा, आएगा ना भैया। तो पहले क्या करोगे, लिखो शंकु का लिख लो पहले, हाँ शंकु का लिखो आयतन कितना होता है, माइनस लगा के इनको आपस में जोड़ लो। शंकु का आयतन one upon three pi r square h, क्यों एच होता है क्या, बोलो? शंकु में एच नहीं होता है, अरे ये है नहीं चाचा बीच में, हाइट यही तो है ना, पाई आर स्क्वायर एच, और फिर प्लस अर्धगोला मतलब टू अपान थ्री ये पाई आर स्क्वायर, क्यों यही तो ना, पाई आर स्क्वायर की pi r square h, pi r cube होता भैया, इसमें ऊंचाई नहीं होती अर्धगोले में, हाँ ऊंचाई नहीं होती ना इसमें, तो ये क्या हो जाएगा पाई आर क्यूब।
ये हो गया आपका फाइनल। ओके, एनी डाउट? नहीं ना? अब इसमें मान रखना है। देखिए इसको अब हल करना आसान है लेकिन कठिन भी है। अगर आप इसका कैलकुलेशन उलझा दोगे तो बड़ा कठिन हो जाएगा, सिस्टम से करोगे तो आसान हो जाएगा। देखो बाबू, इसको हम क्या करेंगे, इसमें कॉमन ले लेंगे। क्या कॉमन होगा? इसमें भी पाई आर स्क्वायर एच है, इसमें भी पाई आर स्क्वायर एच है, इसमें भी पाई आर स्क्वायर है, क्यूब दोनों सब शामिल है। तो हम एक काम कर सकते हैं, इसमें पाई और आर का स्क्वायर कॉमन ले सकते हैं, एच तो कॉमन नहीं होगा। क्यों? एच कॉमन इसलिए नहीं होगा क्योंकि इसमें कैपिटल एच है, इसमें स्मॉल एच है, इसमें है ही नहीं। तो ये जो भी बचेगा इसको एक कोष्ठक के अंदर लिखते हैं बड़े वाले, इसमें कैपिटल एच बचेगा, इसमें वन अपान थ्री और स्मॉल एच बचेगा, इसमें टू अपान थ्री और आर बचेगा, है ना बाबू? क्योंकि आर का क्यूब था, अगर आर स्क्वायर कॉमन ले लोगे तो आर बचेगा। अगर आपको बेसिक नहीं आती तो पहले बेसिक मैथ सीख लो। हाँ, अब सारे मान आप इसमें लाके पुट कर दो, फटाफट आपका आंसर दौड़ के आ जाएगा। पाई का मान क्या कह रहा था, कुछ दिया था क्या? 3.14 रखने को बोल रहा था ना, तो पाई का मान रख लो 3.14 इंटू are. ये आर देखो कौन सा है, बेलन वाला है, पहले बेलन का आयतन लिखा गया था ना, तो बेलन का इसमें भी रेडियस 60 ही था। कितना था? 60 ही था, कुछ और नहीं था ना? बोलो 60 ही तो था। हाँ भैया ये दिया था ना, ये 60, बेलन का भी 60 ही था और इसका भी, सबका तीनों का 60 60 था। तो ये 60 का स्क्वायर, ओके, ये बाहर हो गया कोष्ठक के। अंदर में क्या कहानी है, कैपिटल एच मतलब इसकी हाइट माना गया था जो 180, इसको रख दो, minus one upon three into H, small small H means इस शंकुआ का ऊंचाई यानी 120, क्यों? हाँ 120 धन दो बटा तीन, ये आर अर्धगोला वाला, अर्धगोला वाला रेडियस भी तो 60 ही था ना भैया, कितना था बाबू? 60 था ना कि कुछ और था यार ये? हम्म, 60 ही तो था, तो 60 रख दो सिर्फ ओनली, बस हो गया। हल कर लीजिए। देखिए ये हो जाएगा भैया इतना इंटू ये 60 गुणा 60, अंदर आ जाओ 180 माइनस तीन से काट दोगे 40 आ जाएगा। आ, ठीक है, ये आप काट दोगे तीन से 20 आ जाएगा। देखो ये 40 और ये प्लस और ये बीस दूना 40, ये हो जाएगा 80। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। देखो बाबू मैं इसको एक काम कर सकता हूं, इसको मैं 100 कर सकता हूं, क्यों? यहाँ पर दो अंक पर दशमलव है, मैंने हटा दिया, नीचे सौ कर दिया। और गुणा ये भी सौ हो गया काहे को? ये सौ इसलिए हो गया क्योंकि जब 180 से 80 घटा तो सौ आ गया, मैंने गुणा कर दिया। दो ज़ीरो से दो ज़ीरो मैंने काट दिया, यानी सौ से सौ कट गया। बच रहा है साठ गुणा साठ गुणा तीन सौ चौदह। ये गुणा करना तुम्हें बहुत आराम से आ जाएगा। इसमें तुम्हें कोई प्रकार की दिक्कत लफड़ा नहीं होगा। कर लोगे ना? कितना आएगा? करके देखो। ग्यारह तीस चार सौ सेंटीमीटर ना? करके देखो। अरे वो छत्तीस सौ हो जाएगा। तो ये हो जाएगा ग्यारह तीस चार सौ सेंटीमीटर क्यूब लगभग हो जाएगा। लेकिन आपको आंसर मीटर क्यूब में निकालना है, इसको भी आप छोड़ सकते हो। देखो, हमें क्या निकालना है मीटर क्यूब में, और ये सेंटीमीटर क्यूब है। अगर स्क्वायर रहता है तो आप पहले तो ये समझो कि एक मीटर में कितना सेंटीमीटर? एक मीटर में सौ सेंटीमीटर। तो एक सेंटीमीटर में एक बटा सौ मीटर भी होता है। तो ये चूँकि क्यूब में है तो क्या करोगे? सौ का क्यूब से भाग करोगे, ठीक है? इसे क्या करोगे? सौ के क्यूब से भाग करोगे। सौ का क्यूब का मतलब जानते हो? लिख लो। आ, मीटर क्यूब में बदलने के लिए। मीटर क्यूब में चाहे तो यहाँ लिख लो। मीटर क्यूब में लिख करके ऐसे भाग दे दो, कुछ मत करो, कुछ मत लिखो, कोई दिक्कत नहीं है। सौ क्यूब से भाग करोगे तो सौ गुणा सौ तीन बार हो जाएगा भैया, ठीक है? तो आपका छह अंक पर दशमलव लग जाएगा, ऊपर से एक दो तीन चार पाँच छह, तो ये फाइनल में आ जाएगा one point one three zero four zero zero metre cube. देखो आंसर आ रहा है ना? एनी डाउट किसी को तो बता दो मुझे। आ रहा है ना? पहले मिलाओ, फट से मिलाओ, पहले आंसर मिलाओ, जल्दी करो, आंसर मिला लो फिर मुझे बताओ। आ रहा है एकदम बढ़िया मैचिंग कर रहा है। हम्म जल्दी मिला लो फिर मैं आगे बढ़ता हूँ, फटाफट करो, चलो डन। स्क्रीनशॉट ले लिया होगा आपने ना? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों आप लोग कमेंट करके बताना आपको कैसा लगा ये क्लास। इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए जिससे ज़्यादा बच्चे देख पाएँ। और एक इन्फॉर्मेशन आपके लिए उसे स्क्रीन पर आप देखते जाइए। आने वाली 25 जून 2022 से अगर आप इस क्लास को पहले देख रहे हो 25 जून के, तो आपकी क्लासें PVRstudy 3.0 चैनल पर चलेंगी। और अगर आप पहले से PVRstudy 3.0 चैनल पर जुड़े हैं तो आपको कुछ नहीं करना है, कोई टेंशन नहीं लेना है। इस इन्फॉर्मेशन को ध्यान दीजिएगा, बिल्कुल अनदेखा नहीं करिएगा, नहीं तो आपको यूट्यूब पे क्लास नहीं मिलेगी तो फिर आप परेशान रहोगे। हम्म कौन सी क्लास कब चलती है? यूट्यूब की ये चार फ्री क्लासें हैं, इन्हें आप स्क्रीन पर ध्यान से पढ़ लीजिए कितना बजे कौन सी क्लास शुरू होती है। Thank you.